Hindustan में सिनेमा के इतिहास में जिस तरह एक से बढ़कर एक अदाकारों ने अपनी कला का प्रदर्शन करते हुए सिनेमा को एक नए मुकाम तक पहुंचाया है, उसी तरह संगीत की दुनिया में भी भारतीय सिनेमा ने अपना परचम लहराया है और हिंदुस्तानी संगीत को एक नई पहचान दी है। ऐतिहासिक गायक Mohd Rafi ने अपनी खूबसूरत आवाज़ से हर किसी के दिल में अपने मधुर गीतों से सभी को सराबोर किया है। जी हाँ, आज मैं स्वाति आपको रूबरू करवाऊंगी प्रसिद्ध गायक Mohd Rafi के जीवन के कुछ अनछुए पहलुओं से हमारे इस खास कार्यक्रम वो सुहाने दिन में। दोस्तों, रफ़ी ने अपने समय में देशभक्ति, भजन, गजल और रोमांटिक हर तरह के गाने गाए। इस नायाब हस्ती ने सिर्फ हिंदी में ही नहीं बल्कि भोजपुरी, उड़िया, पंजाबी, बंगाली, मराठी, सिंधी, कन्नड़, कोंकणी, गुजराती, तेलुगु जैसे तमाम भाषाओं में गाने गाकर हिंदुस्तानी संगीत को अपनी मधुर आवाज से नवाजा। Mohd Rafi का जन्म चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस को कोटला सुल्तान सिंह, पंजाब में हुआ। उनका परिवार एक रूढ़िवादी सोच रखता था। बचपन में एक फकीर Mohd Rafi के घर के सामने से गाता और मंजीरा बजाते हुए निकलता। रफ़ी उसका पीछा करते और उसकी मधुर आवाज से मंत्रमुग्ध होकर घंटों उसका गीत सुनते रहते थे। धीरे धीरे उनके घर वालों को इस बात का पता चला कि उनकी दिलचस्पी संगीत में है। तो पहले तो उनके घर वालों ने इस बात पर काफी नाराजगी जताई, लेकिन फिर वो जल्द ही मान गए और रफ़ी को बहुत जल्द विधि विधान से संगीत सीखने का मौका मिला। सन उन्नीस सौ चवालीस में रफ़ी ने रुख किया मुंबई की ओर और एक साल के संघर्ष के बाद उन्नीस सौ पैंतालीस में Mohd Rafi ने फिल्म गांव की गोरी से अपने गायन करियर की शुरुआत की। इसके बाद ही rafi sahab की मुलाकात नौशाद साहब से हुई। उन्होंने नौशाद साहब के साथ बतौर कोरस सिंगर काम किया। नौशाद साहब को Mohd Rafi की काबिलियत पर पूरा यकीन था। उन्हें पता था कि एक दिन ये लड़का बहुत बड़ा गायक बनेगा और उनका ये भरोसा सच होते ज्यादा देर नहीं लगी। जल्दी रफ़ी नौशाद साहब के मुख्य गायक बन गए। सिर्फ गायकी ही नहीं, कई फिल्मों में rafi sahab खुद बतौर अभिनेता नजर आए। फिल्म लैला मजनू का गाना तेरा जलवा जिसने देखा काफी मशहूर हुआ। चश्मे बद्दूर, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, Bahaaron Phool Barsao, क्या हुआ तेरा वादा, लिखे जो खत तुझे, ये रेशमी जुल्फें, ये शरबती आंखें, ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं, जैसे लगभग साढ़े सात हजार गाने Mohd Rafi ने अपने करियर में गाए।
उस समय का हर बड़ा संगीतकार rafi sahab के साथ काम करना चाहता था। उन्होंने दिलीप कुमार, राजेश खन्ना, शम्मी कपूर, ऋषि कपूर, धर्मेंद्र जैसे हर बड़े सितारे के लिए गाना गाया। उनकी आवाज का हर कोई दीवाना था। सिर्फ अभिनेताओं के लिए ही नहीं, उन्होंने कॉमेडियन जॉनी वॉकर के लिए भी गाने गाए। rafi sahab की आवाज भारतीय सिनेमा के लिए किसी वरदान से कम नहीं थी। उन्होंने अपनी आवाज से लोगों को खूब रुलाया भी और हर किसी के दिल में प्यार भी भरा। साल उन्नीस सौ सड़सठ में Mohd Rafi को अपने बेमिसाल गायकी के लिए भारतीय सरकार की तरफ से पद्मश्री जैसे सम्मान से भी नवाजा गया। इतना ही नहीं, साल उन्नीस सौ सड़सठ में उन्हें फिल्म हम किसी से कम नहीं के लिए बेस्ट प्लेबैक सिंगर के राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। उनके व्यक्तिगत जीवन पर अगर प्रकाश डाला जाए तो उन्होंने दो शादियां की थी। उनकी दोनों पत्नियों से उनके चार बेटे और तीन बेटियां हैं। उनकी पहली शादी बशीरा बेगम से विभाजन से पहले हुई और देश देश के पार्टीशन के दौरान बशीरा ने पाकिस्तान जाने का फैसला लिया, पर rafi sahab ने अपना वतन नहीं छोड़ा। उसके बाद साल उन्नीस सौ अड़तालीस में उन्होंने विल्कविस बेगम से शादी कर ली। rafi sahab ने अपने काम को हमेशा सबसे ऊपर रखा और यही कारण था कि जिस दिन उनकी मृत्यु हुई उस दिन वो गायकी में व्यस्त थे। कलकत्ता से एक ग्रुप आया हुआ था और rafi sahab को ये बिल्कुल मंजूर नहीं था कि उनका जरा सा भी वक्त जाया हो। प्रैक्टिस के दौरान उनकी तबीयत नासार हुई और इकतीस जुलाई उन्नीस सौ अस्सी को एक बेमिसाल आवाज़ इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चली गई। उनके निधन पर आसमान भी खूब रोया और उस दिन बहुत तेज बारिश हुई। हिंदुस्तानी संगीत के इतिहास में Mohd Rafi जैसा गायक ना तो कोई हुआ है, ना ही कभी हो सकता है। हमारी पूरी टीम की तरफ से इस महान गायक को शत शत नमन। अभी के लिए बस इतना ही। अभी आपसे विदा लेते हैं। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी, एक नई हस्ती के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।